चरखी दादरी में हरियाणा रोडवेज की तालमेल कमेटी द्वारा सेवा मुक्त कर्मियों की बहाली व अन्य मांगों को लेकर इकतीसवें दिन भी धरना प्रदर्शन जारी रहा। हालांकि बुधवार को चक्का जाम वार्ता के बाद खोल दिया गया। वहीं रोडवेज प्रदेश अध्यक्ष अनूप सहरावत ने कहा कि रोडवेज कर्मचारी कई बार सरकार से वार्ता कर धोखा खा चुके हैं। अब की बार आठ मई तक इंतजार करेंगे और सरकार व विभाग से वार्ता सफल होती है तो वो हरियाणा भर में चक्का जाम कर देंगे। चरखी दादरी से साहिल कुमार की एक रिपोर्ट।
हरियाणा सरकार मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। हरियाणा सरकार मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। ये जो उस हालात और परिस्थिति में जो सीनियर मेरे साथी थे, बहुत ही सम्मानित साथी थे, उन्होंने जो फैसला लिया और कर्मचारियों को विश्वास में लेते हुए जो फैसला लिया, हो सकता है उनकी सोच अच्छी हो और उनकी सोच इस फैसले के इनको ज्वाइनिंग करवाने का उनको कोई सामने दिखाई दिया हो तो इस आधार पे उन्होंने फैसला लिया है। लेकिन मेरा ये कहना है वो धोखा छह बार हम खा चुके हैं, साथ में धोखे के लिए इंतजार में हैं आठ तारीख तक। उसके बाद सरकार के आमने सामने रोडवेज का कर्मचारी होएगा, क्योंकि सरकार इस विभाग के अंदर, इस विभाग को बर्बाद करने के लिए अंदर दिन प्रतिदिन पॉलिसियां लाने का काम कर रही है। अभी आपने पीछे देखा होगा पाँच सौ बसें जो लाने के लिए किलोमीटर स्कीम पे जो सरकार तैयार है, इससे रोडवेज का परिवार बिल्कुल इससे खपा है, इससे बहुत ज़्यादा गंभीर चिंतित में है और तुरंत अगर ये लाने का प्रयास करेगी सरकार तो तुरंत रूप से चक्का जाम करने के लिए चौबीस घंटे रोडवेज का परिवार तैयार है।